हेलो फेंड सेलकम टू क्यूजीन गैलेरी आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के एक हस्ता समोसे recipe start करने से पहले आप से मेरी request है अगर आपने मेरे channel को subscribe नहीं कि err característ कर लें subscribe करना बिल्कूल free है इसमें आपका कोई भी charge नहीं लगता है तो जाधा time न लेते हो चलिए हम recipe start करते हैं इसको बनाने के लिए यहां पर मैंने दो कट्वरी मैदा लिया है आप इसमे हम डालेंगे ए छोड़ा चमच अजवाइन अजवाइन को हाथ से इस तरीकी से क्रश कर लेंगे जिससे कि इसका फ्लेवर आटे में आ जाए आधा छोड़ा चमच डालेंगे नमक ए छोड़ा चमच बेक्मिंपौडर अजवाइन के लिए आप चाहें तो देशी घी का भी मोयन दे सकते हैं इसे अच्छे तरीकी से मिस कर लेंगे हाथ से अच्छे तरीकी से मसलते हुए इसे अच्छे से मिस करेंगे जिससे ये आटे में अच्छे से मिस हो जाए तो इसे मैंने अच्छे से मैस कर लिया है, इसका टेस्टर कुछ इस तरीकी से होना चाहिए और इसमें अच्छे सी बैंडिंग आनी चाहिए अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सक्त लेकिन नरम आठा गूत कर त्यार करेंगे पानी एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे तरीके से मारते हुए आठा गूत कर त्यार कर लेंगे तो आठे को गूत कर मैंने त्यार कर लिया है, यह देखिए इस तरीके से, अब इसे हम 20 मेर्ट के लिए रद देंगे ढखके जिससे कि यह सेट हो जाया तब तक हम स्टफिंग त्यार करेंगे तो इसके लिए पैन रखें गरम होने के लिए इसमें डानेगे रिफाइन डॉयल और को गरम होने देंगे और हमारा अच्छे से गरम हो चुका है विसमें डानेगे बारी कटी हरिमेश लासोन और अधरक लो मीडियम फ्लेम पर दो से ती मेट के लिए अच्छे से भून लेंगे अब इसमें डानेगे आता छोड़े चमच हिंग एच चमच धनिया और एच चमच सौफ इस दो मेट इसे भून लेते हैं अब इसमें डानेगे आलू तो यहां मैंने 500 ग्रम आलू लिया है आलू को मैं लो मीडियम फ्लेम पर लगता चलाते हुए 8-10 मिन तर अच्छे से भून लेंगे मसालो में आप चाहे तो इसमें धनिया पौडर हल्दी पौडर और जीरा पौडर भी डाल सकते हैं पर इसका यूज मैंने नहीं किया है आलू को भून ते 8-10 मिन हो चुके हैं आब इसमें 10-15 मिन यूज में से भून लिया है आब इसमें लायंगे या ममिस पौडर ए चम क्शुन पौडर ए चम क्शुन पौडर एच गरा मसाला पौडर के जगह पोडर आप चाहने मसाला क्यूं निश कर सकते हैं मिसकर लेंगे इसे अब दली के पती बारी कटी हुई यसे भी पराबर लोई तोड़े हैं इसे अच्छे गूं कर लिया अब चलते इसे बेलने के प्रोसेस में तो के साथा आयसे हम बेल लेंगे। यह्लोड नहीं लाहा है।, इसे बहुत ज़्याज पतला भी नहीं नहीं बेलना है। इसे दो पार्ट में काट लेंगे और इस तरीके से तिकोना फोल करेंगे और एक कोन का शेब देंगे अच्छे से दबाते हूँ इसे प्रेस कर लेंगे इस तरीके से एक फोल पीछे की तरफ देंगे और तैयार की हुई स्टफिंग को अच्छे से फिल करेंगे अंदर की इसे close कर लेंगे देखिए इस तरीके से अच्छे से दबा लेंगे जिससे कि ये खुले मत तो सेम इस तरीके से हम सारे समुषे बना के त्यार करेंगे इसे कौन का शेफ देंगे अच्छे से प्रेस करके दबा लेंगे जिसे कि खुले मत एक फोल्ड पीछे की दरफ देंगे आलू की स्टफिंग भरेंगे अच्छे से प्रेस करेंगे और दोनों फोल्ड को इस तरीके से चिक्ता लेंगे तो सेम इस त्रिक के से हम सारे समुषे बना के त्यार कर लेते हैं आप चाहतो इसमें मटे भी डा सकते हैं और थोड़े से ड्राइ फूट्स भी डा सकते हैं पर इसके मैंने यूज नहीं किया है तो मैंने सारे समुसे बनाए के तयार कर लिए हैं अब हम चलते हैं इसे तलने के प्रोसेस में इसके लिए यहाँ मैंने काही रखिये गरम होने के लिए इसमें डालेंगे रिफाइंड ओयल और हमारा हलका गरब हो चुका है गैस की फ्लेम लो कर लेते हैं और एक ही कपकेस में समुसे डाल देंगे तलने के लिए समुसो को हम लो फ्लेम पर तलेंगे 8 से 10 मिट तक उलटते पलटते हुए हलका सा गोल्डेम ब्रॉन होने तक इसे हमें low flame पे ही तलना है समय सूक हम high flame पे नहीं तलेंगे तो ये होचुके इसे निकाल लिते हैं तो इस तरीके winter हम सारे समय से बना के त्यार करेंगे तो मैंने सारे समय से बना के त्यार कर लिए अब हम चलते इसको serve करने के process में समुसे बंग के त्यार है, इसे मैंने सर्फ कर लिया है, मैंने इसे सर्फ किया है टमाटे की चत्नी के साथ आप छाहें, तो धनिया और इमली की चत्नी के साथ सर्फ कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आलू के खस्ता समोसे बनके त्यार है अगर आको में रेस्टी पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब को और नना भूलिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में टिल देन बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबा कि यो कि अंगलें थेऊ से घ्राइबाइबाओबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाज रेछिप ठीका अपावले क inclалась प्ल。